हलो फ्रेंड मैं डॉक्टर जीतेंद्र मोहन वट्टा जौनपुर्म मॉबाइल नुम्बर इक्यानबे चालीस आंटालीस एकाइस जीरो चार निन्यानबे पैंटिस छाथ तीन साथ डबल फोर तीरानबे तीन साथ चौविश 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 चार आज हम लोग होमेपैथिक मेडिसिन बेलाडोना टूंडर्ड या थर्टी के होमेपैथिक सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं डेडली नाइट सेड इसका बोटनिकल नेम है बेलाडोना टूंडर्ड वाय मंडल के सभी भागों पर काम करता है वहां रक्त संचे करता है प्रचंड तेजना लाता है ग्यानेंद्रियों की क्रियाओं में उथल पुथल करता है फड़कन अकडन और दर्द भी आता है इसका स्पष्ट कार रक्त वाह बहा नाडी मंडल चर्म और ग्रंथियों पर भी होता है बेलाडोना टूंडर्ड में सदा गरम लाल चेहरा चमकती आखें गर्धन की बड़ी रग में फड़कन आती है उत्तेजित मांसिक अवस्था सभी इंद्रियों इंद्रियां उत्तेजित असांत निद्रा अंग फड़कन न वह कड़ापन मुह का और गले का सुखापन पानी से ग्रिडा के साथ नाइविक सूल जो तेजी से उठे और गायब हो जाए आदिल अच्छ रहे हैं ऑक्सीटोपिस गर्मी लाली घरगराहट और जलन बच्चों की बड़ी दवा। मिर्गी का रोग और फिर मिचली और कै आरक तज्वर के लिए महान पुरतिरोधक है इस काम के लिए तीस सक्ती का बेवार करना चाहिए कंट माला कंट माला हुआई जहाँ चालकों की विद्विद सिकायतों के लिए भी उप्योगी है हुआई यात्रा सुरू करने से पहले यदि इसका बेवार कर लिया जाए तो फिर सिकायत नहीं आती तथा चिन्ता या भै का भाव या आवसद उन रोगों में विशेश रूप से हितकर है जो बहुत तेजी से और सासा आते है या गल गरंथियों के अत्यधिक बढ़े हुए विश को भी सांथ करती है डाक्टर बीप का मत है कि इस विश के निरा करन के लिए वन्यक्स सक्ति का व्योहार करना चाहिए मन्सिम्टम माइंड सिम्टम में रोगों रोगी अपनी ही दुनिया में रहता है बूत प्रेट से घिरा हुआ चारो तरफ के वातावरण की वास्तिकता से अन्भिग्य जबकि आँखों का पदों पर्दा वास्तिविक चीजों चीजें गरहर नहीं कर सकता कालपनिक वस्तिवों के जुन्ड इसके चारो तरफ गूमते फिरते रोगी केवल इनहीं दृस्तियों और विलक्षण ब्रहमों के संसार में विचरता रहता है दृस्ति भ्रहम भयानक देव भयानक रूप देखता है प्रलाप डरावने आभास प्रचंड क्रोधित दातों से काटता है मारता है भाग निकलता निकलना चाहता है अचेतना बात्चीत करना पसंद न करें हेट सिम्टम जदा इंपोर्टेंट है सिर में दर्द चक्कर आता है इसके कारण रोगी बाई और या पीछे की और गिर पड़ता है जराच हुए जाने से भी घबराता है टपकन और गर्मी अधिक लगती है हतकम सर में अन्भो होता है और इसके साथ सांस लेने से कठनाई करती दर्द पीडित अस्थान जैसे भरा हुआ है विशेस्तप पेसानी गर्दन और कम पटी जुकाम बाते बाते जब तक जब रुक जाए तो सिर दर्द आ जाता है रोगी सासा चीख मारता है दर्दें प्रकास दर्द प्रकास आवाज हिलने डुलने लेट जाए जाने से और दोस हर बाद बढ़ जाता दबाए और आधा जुक कर बैठने से घड जाता है दबाने से और आधा जुक कर बैठने से रोग घटता है दर्द घटता है रोगी अपने सर को तक ये मेर गाड़ता है और सर पीछे की और खीच जाता है बार बार इधर उधर पटकता है निरंतर आएं भरता रहता है केस जड़ते हैं सिरदर्द का दाई और जोर रहता है और लेटने पर बढ़ जाता है सरदी लगने का दुस्ट परिणाम बाल कट जाने के बाद दर्द सरदर्द आ जाता है बाल कटाने से भी सिर्दर्द बढ़ता है, धन्यवाद दोस्तों, नमस्क्राइब